कि सामय कुम students आज का माँ टोपिक ए ग्रेट रेफरेंस तोपोग्राफिक मैप के ऊपर ग्रीट रेफरेंस को हम स्थर्डी करेंगे ग्रेफरेंस के गड़े रेफरेंस आज यूस्ट वेट पस्लोकेट ग्रेट एंड एर इस से हम टॉपग्राफिक मैप के उपर किसी भी चीज को लुकेट करता है कि सीदी की लुकेशन फञेनट करते हैं डाहिए पर आदो डे चोंच टॉपो ग्रैफिक मैफ्स की और चीज़ की लिचाइज साइस लोकेशन करने और दौट रेफ्रेंस केते हैं और दूसे खूम इस को डिजर रेफरेंस कहते हैं यह एक मैप है टतोपग्राफिक मैप जिसको ग्रेड लाइन से अभल है और वो ग्रेड लाइन इस मैप को ग्रेड स्क्वाइर में डिवाइड कर रही है अब यह ग्रेड लाइन दो तरह की होती है एक हम इस्टिंग कहते हैं उसे को नौर्टिंग इस्टिंग वो लैंसे जो वर्टी करीड रहाने वर्टीकल अप लाइंस जो हैं उन लाइंस को हम इस्टिं करेंगे इन लाइन की वैल्यू इंक्रीज होती जाएगी दूसरी नौर्टिंग लाइसे नौर्दिंग होरीसंट्रली ड्रॉन लाइन कहलाती है और इन लाइन की वैल्यू नौस साइट पर इन की रॉट यह जाएगी यहां पर आपको यह दोनों लाइन्स और उनकी वैल्यूज नजर आ रही हैं जो वर्टीकल लाइन्स हैं वो इस्टिंग्स हैं और इनकी वैल्यू बॉटम में दी गई यह और यहां पर आप देख सकते कि जाए से आप राइट साइट पर इस्ट वर्ड मुव करेंगे इनकी इंक्रीज ओर ूंहें 93 94 96 इस तरीके से इनकी वैल्यूं इंक्रीज्टी तो नॉर्ढ इंक्रीज़ और नॉजब होरी यह है और ये नॉजे वैल्ज चैट पर दी गई है वह जैसे अपट इपके यह रहा है नौर्धिंग लैंज की वेल्यू इंक्रीस हो गया तो इस्टिंग लैंज वो लैंज है जो वर्तिकल लैंज है नौटव सौट ड्रॉण नौस सौट डेरिक्शन में इनको ड्रॉख किया जाता है और नॉर्धिंग लाइं जाए होरीजंटल लाइं जाए इस टू वेस्ट करती है वेल्यू इनकी 0-99 के दर्मियान देती हैं प्लेस्ट टू सेंटीमेटर अपार्ट आम तर पर यह एप्रॉक्सिमाटली टू सेंटीमेटर के डिस्टेंस पर पुद्रा होती है और इनकी जाओ अब इस वर्ड मूब करेंगे इंपी और नाचेशु आठे गी नॉंट की तरफ मूब करेंगे इंक्रीज ऑगी कि यह एक टोपोग्राफिक मैप है ज सकपने जी फिर इस टी लेन्जिए स on a कौ बधियर शेम हिस्ट गाडव करेंगे यह नौर्धिंग लैंग्स किलाएंगी अब इनकी वैल्यू इस्टिंग की बाटम पर आपको नजर आ रही है जो इस्ट वर्ड इंक्रीज हो रही है और यह वैल्यूज इस्टिंग वैल्यूज किलाएंगी प्रत्रोड रहे हैं जबके नौर्धिंग लाइन जाए से था नौर्ध वर्ड इन अपड़ मूवव होंगे यह वैल्यूज इनकी इंक्रीज होंगी और इनको हम नौर्धिंग केंगे इस तरीके से टोपोग्राफिक मैप इस्टी नौर्धिंग ग्रिड लाइन्स में ग्रेड लाइन विस पर ड्रॉट द्रॉट होती है अब ग्रीड रेफ्रेंट के तो टाइप से को एरिया रेफ्रेंस के निए जब हम इसी एक बड़े एरिय इ synthese को खértए च्हें को रिक्रेशा को कि राफ स्वाइंट करेंगे ऀड़ेंहीं में उसके पूरे जो ग्रेड स्वेर होगा उसकी ल्फेकर्षिन हम फरिड करेंगे और और यह एरिया प्रफिगर और यह एरिया रेफरेंस फ्रफिगर फिवाल्व की वैल्यू होगी डोबहरा मैं समय पर हाते हैं इसमें हम एक ग्रेडव स्क्टर की वैल्वी फाइंड ना चाहिए अरिया रफ्रेंस-अफ़ राउस वह ग्रेडव स्क्रायर वह स्क्राइज इसके इंदर हाऊस आपको नजर आ रहा है उसका कि This एङर हम too 4317 का क्यांसे और हम पहले क्या हम फांड करेंगे? इसकी लॉइफ वे intuitive नज़र आ रही है फिर हम इसकी नौर्दिंग वैल्यू फांड करेंगे जो के 17 नज़र आ रही है हमें इसी तरह हम किसी और की इसके इसके नज़र आ रहे है तो उसकी फिफ्टीन होगी अगर वह जिसके में आपको एक वह नज़र आ रहे है वह उसकी टू थ्री वन सिक्स होगी आ इसी तरह यह एक वैल्यू फांड करा चाहिए जैसे यह एस्क्रेट है इसकी वैल्यू तू-टू-ट्री-एट और होगी ओंद बाट ठी सिक्स होगी हिए अगर सी की वैल्यू हम फांड अचाहिए और डबल तू-टी-फाइव घोगा और अगर हम डी की वैल्यू फाइंट करें तो टू डू डबल थ्री सेवन होगी एरिया रेफरेंस की बाद हम ग्रेड रेफरेंस की बाद करेंगे अगर हम मौर प्रीसाइज ली किसी चीज़ की रिपेशन ऐसके लिए हमें इसक्सफिगर ग्रेड रेफरेंस एरिया रेफरेंस की छोगे उसकी एक्जेक्ट लोकेशन मैप के ऊपर एरिया डिजिट रेफरेंस होता है वो इस टिंग और नौद इंग रहते हैं जबके सेकंड थर्ड नमबर जो हता है है वो 10th value होती है नौर्धिंग इस्टिंग की for example अगर हम ग्रेड रेफ्रेंस 6 ग्रेड रेफ्रेंस यहां पर find करें यह 235638 है इसमें जो पहले two digits 33 है यह इस्टिंग की वैल्य होगी और उसके बाद इसके नेक्स्ट्टी डिजट से है उसमें 63 जो वैल्यों कि वह नौर्धिंग एल्योन यह फाइव नजर आरहे यह 10 वैल्यों या 8 जो नजर आ रहे इसकी एक्जेम्पल हम देखते हैं वह इस एक रेफरेंस पर दो बाल इन विच दवाइब टू कैच वह ग्रीड इसमें एक वाइब वह और वह एक बाल को केच कर रहे उस बाल के गरम ग्रीड रेफरेंस फाइंड करना चाहें उसके लिए हमें इस ग्रीड स्कार को पर्समें डिवाइड करें जेह को इसमें हम देखें कि कूंसी लाइन क Film यह तो मिट ग्वाह रही हों दोंदिय में एक एक। dubbed किया है उसके उपर चॅब कि कियो घर लॉंद पौर की लुकेशन गारी हो फिछ यह इसको रिशेंटंट भी डिवाइद करेंगी है यादनत पॉजीशन आ रही है बॉल की इस तरीके से जगर अगर हम उस बॉल की प्रीसाइज लोकेशन फाइंड करना चाहिए मैप की उपर तो यह तू थ्री एट वन शिक्स नाइन आएगी तू थ्री इसमें इस्टिंग की वैल्यू होगी और वन शिक्स इसमें नौर्दिंग की वै थे ट्री इस्टिंग और थर्ड दिजिट ऐने क्या है तैंट दी मिजने इस चिंगे फिन एच्ट टो डिजट आद नौर्दिंग एग्वेल्ट ग्यस्क्त रिचिस धिजर्ट इस्ट्ट इंटन टिवीजन अफ नौर्टि इंग इस थरी किसे हम प्रॉम पॉर्यूर्ट कर